एक बार ऐसा हुआ कि गौतम बुद्ध, क्या आपने सुना उनके बारे में? सबी ने गौतम के बारे में सुना? So, उनका नाम बुद्ध नहीं है, उनका नाम है गौतम सिध्धार्थ वो एक बुद्ध बन गए वैसे वो दुनिया के एकलौते बुद्ध नहीं है हजारों बुद्ध हो चुके हैं और आज भी है तो गौतम एक दिन सुभा लोगों के एक बड़े समूह के बीच बैटे थे सुभा सुभा, मतलब कि इस समय से भी पहले एक आदमी आया और आकर पेड की आड में खड़ा हो गया वो आदमी बहुत बड़ा भक्त है वो राम का भक्त है आप राम के बारे में जानते हैं? रमी नहीं, राम राम भारत के प्रमुख तेवताओं में से एक हैं अगर आपको पता नहीं हो तो भारत में हमारे पास 33 करोड देवी देवताओं है तो वो राम का बहुत बड़ा भक्त था भारत में भक्त गण आजकल ऐसा नहीं होता नहीं हर कोई ऐसा होता है लेकिन वो लोग जो इसे गंभीरता से लेते हैं वो जिस भगवान में विश्वास रखते हैं उसके नाम के अलावा कुछ और बोलते ही नहीं अगर वो आपको बुलाना चाहते हैं तो वो कहेंगे राम राम अगर जाने के लिए कहना हो तो राम राम अगर उन्हें कुछ चाहिए तो राम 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 के सिवा कोई और शब्द नहीं कपड़ों पर भी राम राम छपा है वो बोलते भी राम राम हैं वो जीते भी राम राम हैं वो अपनी पूरी जिंदगी भगवान को समर्पित कर देते हैं आप स्मार्प हैं आप वैसे नहीं हैं आप भगवान को इंशॉर्ण्स की तरह रखते हैं कहीं अगर कुछ गड़बढ हो जाए तो मैंने भी अपना प्रीमियम भरा हुआ है जो कुछ आपको करना है आप करी लेते हैं भगवान को आप इंशॉरंस की तरह रखते हैं, आप स्मार्ट हैं, लेकिन इस आदमी ने अपना पूरा जीवन भगवान में लगा दिया, पूरी तरह से, उम्र बीत रही है, थोड़ा सा संदेव पैदा हुआ, क्या यहां ऐसे लोग हैं, जो भगवान में विश्वास नहीं रखते हैं, कोई नहीं, कोई वामपन्थी नहीं है, सिर्फ यह, क्या नाम है आपका, सिर्फ जॉन, और कोई नहीं, तो थोड़ा सा संदेव पैदा हुआ, वो जानता है कि भगवान है, बस छोटा सा डाउट, मान लोग कि भगवान नहीं है, तो मैं राम राम जब कर अपना पूरा जीवन बरबाद कर रहा हूँ, यह डाउट आपको तभी होगा, अगर आप अपना पूरा जीवन लगा देते हैं, आप हफते में सिर्फ दस मिनिट लगाते हैं, तो आपको यह डाउट कभी नहीं आएगा, चलता है, दिक्कत क्या है अगर आप अपना जीवन पूरी तरह से भगवान में लगा दें, तो तीन दिन के अंदर ही यह डाउट होने लगेगा, क्या मैं यह काम करके अपनी पूरी जिंदगी बरबाद कर रहा हूँ, और दूसरे लोग भी हैं, जो भगवान में यकीन नहीं रखते, इस जॉन को द तो छोटा सा डाउट, वो जानता है कि भगवान है, बस एक छोटा सा डाउट, अब यहां एक आत्म ज्यानी महापुरुष मौजूद हैं, वो बस पक्का करना चाहता है, लेकिन काफी लंबे समय से एक जाना माना भगत होने के कारण, क्योंकि वो सिर्फ मंदिर जाता ही न हो गया, और उसने ये सवाल पूछा, क्या भगवान है, गौतम ने उस आदमी की तरफ देखा और साफ साफ कह दिया, नहीं, वहां शिश्यों की पूरी मंदली बैठी थी, उनके मन में ये जद्धो जहत हमेशा चलती रहती थी, कि भगवान है या नहीं, भगवान है या न जब भी वो गौतम से ये सवाल पूछते थे, तो वो हमेशा मौन हो जाते, वो कुछ नहीं कहते, पहली बार उन्होंने साफ साफ जवाब दिया, भगवान नहीं है, पूरी मंदली में खोशी की लहर फैल गई, ये जद्धो जहत कि भगवान है या नहीं, अब खत्म हो आत्म ग्यानी महापुरुष ने गोशित कर दिया है कि भगवान नहीं है, ये संदेश पूरे शहर में फैल गया, पूरे दिन जश्न मनाया गया, क्योंकि जरह इस आजादी की कलपना कीजिए, भगवान ना होने का मतलब है कि कोई भी उपर बैटकर ये हिसाब नहीं लिख कर सकें, जिन्दगी पूरी तरह से आपकी है, तो पूरे दिन जश्न मनाये गए, हर कोई खुशी से जूम रहा था, शाम को एक बार फिर सभा बैठी थी, एक और आदमी आया, वो भी दूर पेड की आड में खड़ा है, ये आदमी एक चारवाक है, चारवाक या नी, भारत में कुछ ऐसे लोग हैं, जो चारवाक के नाम से जाने जाते हैं, ये चारवाक पूरी तरह से मटीरिलिस्ट होते हैं, ये किसी और बात पर यकीन नहीं करते, अपनी आखो देखी के अलावा, शायद यही इकलौती संस्कृती है, जो इसकी छूट देती है, आप देखेंग कि बहुत से धर्म प्रचारक भगवान का संदेश फैलाने के लिए गाव-गाव जा रहे हैं, और भगवान के ना होने का प्रचार करने वाले भी गाव-गाव जा रहे हैं, और लोगों से बहस करके ये साबित कर रहे हैं, कि भगवान नहीं है, शायद यही इकलौती संस्क जो इसकी इजाज़त देती है, बाकी जगाओं में तो वो मारे जाएंगे, अगर आप चाहें तो भगवान का प्रचार कर सकते हैं, और अगर चाहें तो उनके ना होने का, यही सची डिमॉक्रसी है, है न, ऐसा हजारों सालों से चलता आ रहा है, लोग गाओं में जाकर बहस क करते हैं कि भगवान नहीं है, तो यह एक एक्सपर्ट चारवाक है, आपका विश्वास चाहें कितना भी पक्का क्यों नहों, अगर आपने दस मिनिट उस से बात कर ली, तो वो साबित कर देगा कि भगवान नहीं है, हजारों लोगों को वो यकीन दिला चुका है कि भगव भगवान नहीं है, भगवान नहीं है, उम्र बीत रही है, थोड़ा सा संदेय आ गया है, मान लो कि भगवान है, जब मैं वहाँ जाओंगा, तो क्या वो मुझे छोड़ देंगे? और ये सारे भक्तगन कहते हैं कि उनके पास टॉर्चर करने के लिए हर तरह के आज़ार हैं चूंकि मैं एस जाबित करने में लगा था कि उसका अस्तित्व ही नहीं है, वो शायद मुझे ज्यादा ही टॉर्चर करेंगे वो जानता है कि भगवान नहीं है, उसमें हजारों लोगों को साबित किया है कि भगवान नहीं है, बस थोड़ा सा संदेय है अब एक आत्मग्यानी महापुरुष मौजूद है वो पक्का करना चाहता है तो वो शाम को आकर वाँ खड़ा हो गया और उसने भी वही सवाल पुछा क्या भगवान है गौतम ने उस आदमी की तरफ देखा और कहा हाँ एक बार फिर खल बली मच गई सुभा उन्होंने का भगवान नहीं है वो सबी बहुत खुश थे शाम को वो कहते हैं भगवान है तो गौतम ये कौन सा खेल खेल रहे है देखे अगर आप विश्वास करते हैं कि भगवान है या आप विश्वास करते हैं कि भगवान नहीं है दोनों एकी चीज़े हैं आप ऐसी चीज़ पर विश्वास कर रहे हैं जिसे आप नहीं जानते हैं मैं इस पर विश्वास करता हूँ तो मुस्पर विश्वास करते हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप किसी भी चीज़ पर विश्वास कर सकते हैं कोई भी किसी भी चीज पर विश्वास कर सकता है ये जरूरी नहीं कि इसका सच्चाई से कोई भी लेना देना हो अगर आप ये स्वीकार करें कि मैं नहीं जानता तो जानने की चाहत पैदा होगी अगर चाहत पैदा होगी तो खोड शुरू होगी और अगर खोज शुरू होगी तो जानने के संभावना भी होगी